जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है vedshira त्रिवेदी और हम लोग इस समय पढ़ रहे हैं Financial Accounting. इसमें जो हमारा Chapter चल रहा है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है BCom 1st सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के लिए, जो कि है रॉयल्टी अकाउंट्स। प्रत्येक सेमेस्टर फर्स्ट सेमेस्टर में रॉयल्टी अकाउंट से रिलेटेड एक 15 नंबर में लॉन्ग क्वेश्चन हर वर्ष पूछा जाता है। जब भी हम फर्स्ट सेमेस्टर की बात कर रहे होते हैं तब कोई भी वर्ष अभी तक ऐसा नहीं हुआ, कोई भी सेमेस्टर फर्स्ट ऐसा नहीं हुआ जिसमें रॉयल्टी अकाउंट से रिलेटेड क्वेश्चन ना पूछा गया हो। तो समझ सकते हैं कितना महत्वपूर्ण होता है। 75 में से 15 नंबर आपको इस Chapter से मिल जाते हैं अगर आप इसकी तैयारी सही तरीके से कर लें तो। तो चलते हैं, इसमें पिछले 4 वीडियो मैं आपको दे चुका हूं जिसमें मैंने डिटेल में बताया है रॉयल्टी क्या होता है, उसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या होता है, minimum rent, short working, surplus क्या होता है, एनालिटिकल टेबल कैसे बनाई जाती है, journal_entry कैसे की जाती है। आज इस सीरीज में हम लोग बात करने वाले हैं LEDGER ACCOUNT kaise banaye जाते हैं और बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको लेजर अकाउंट बनाने वाला, बताने वाला हूं लेसी की बुक्स में। तो बने रहिए हमारे साथ में और आज बिल्कुल लेजर अकाउंट को ख़त्म कर देंगे, ए टू जेड आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। इसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं, हमारा चैनल Commerce with Vedshira पर आपको financial accounting, financial management, income tax, corporate accounting और मैनेजमेंट अकाउंटिंग से रिलेटेड कंप्लीट वीडियोस की प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। अगर आपके लिए ये महत्वपूर्ण है या आपके किसी दोस्त के लिए महत्वपूर्ण है, किसी सहपाठी के लिए महत्वपूर्ण है, आपके छोटे भाई बड़े भाई किसी के लिए महत्वपूर्ण है और आप उस चाहते हैं कि उनको पढ़ाई में थोड़ी सी भी मदद मिल सके तो उनका लिंक आप उनके साथ शेयर कर सकते हैं। और अगर आपके लिए महत्वपूर्ण है तो तुरंत खुद ही उन पर क्लिक करके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं, ताकि आपकी पढ़ाई जैसी चल रही है वो तो बहुत अच्छी होगी ही होगी, साथ ही साथ कुछ अलग तरीके से यहाँ पर आपको सीखने को मिलेगा और कुछ और बेहतर तरीके से आप अपनी मेहनत को संचालित कर सकेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं बिना किसी विलंब के। आज हम लोग बात करने वाले हैं लेजर अकाउंट कैसे तैयार किए जाते हैं, वो भी किसके यहाँ, तो लेसी के यहाँ। आज हम जानेंगे ledger posting, ledger in the books of lessee. Lessee की बुक्स में जब लेजर की बात होती है तो सबसे पहले बात आती है कि आखिर वो कौन से अकाउंट हैं जो लेजर में लेसी के लेजर में बनाए जाते हैं। तो जब भी नेसेसरी अकाउंट देखो कहा जाता है, नेसेसरी अकाउंट, नेसेसरी अकाउंट कहे जाए तो ये नेसेसरी अकाउंट होते हैं। पहले नंबर पर रॉयल्टी अकाउंट बनाना होता है, दूसरे नंबर पर Landlord Account बनाना होता है, वैसे ये एस लगा लें लैंडलॉर्ड्स हो जाएगा। तीसरे नंबर पर शॉर्ट वर्किंग अकाउंट बनाना होता है। अदरवाइज आपसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछ सकता है, जैसे एक आपसे मिनिमम रेंट अकाउंट बनवा सकता है, ये भी बनवा सकता है, एडवांस रॉयल्टी अकाउंट भी बनवा सकता है, ठीक है ना। आपसे गवर्नमेंट सब्सिडी अकाउंट भी बनवा सकता है, ये भी बनवा सकता है। ये अकाउंट आपको मिलेंगे आगे, ये आगे अकाउंट मिलेंगे, लेकिन आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो शुरुआत के तीन पर बात करने वाले हैं। और नेसेसरी जो लेजर पोस्टिंग होती है वो ये इन तीन ही अकाउंट की होती है। ये तभी बनाते हैं जब हमसे स्पेशल पूछा जाता है या ऐसी कंडीशन क्वेश्चन के अंदर होती है तब। तो कहेंगे तो कुछ भी कहो, कहोगे वो बना देंगे, लेकिन जब आप हमसे कहोगे कि आवश्यक बनाओ तो आवश्यक यही है तीन, इन्हीं को बनाएंगे। तो बहुत ही आराम से आज हम आपको समझाएंगे कि कैसे इनको बनाया जाता है। बने रहो हमारे साथ, यही है महत्वपूर्ण, सारी चीजें आपको अभी आ जाएंगी समझ में थोड़ी देर में। तो चलो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले रॉयल्टी अकाउंट से, कैसे इसको तैयार किया जाएगा। तो कौन सा अकाउंट बनाए नंबर एक पर? रॉयल्टी अकाउंट बना लीजिए सर जी। कौन सा? रॉयल्टी अकाउंट बना लीजिए। कॉलम कौन कौन से होते हैं अकाउंट के फॉर्मेट में? तो देखो एक डेट का कॉलम होता है, पार्टिकुलर्स होता है, जेएफ होता है और अमाउंट होता है। यही फिर सब होता है, डेट होता है, पार्टिकुलर्स, जेएफ और अमाउंट। अब आपका मन कर रहा हो इनको थोड़ा सजाने संवारने का तो ऐसे कर दीजिए, ठीक है। लो ये सारे कॉलम तैयार हो गए फटाफट। कहीं पर कोई देर? जी नहीं सर, होती ही नहीं है, कभी नहीं होती। रॉयल्टी अकाउंट एक बहुत आसान आसान अकाउंट है जिसमें कुछ करना ही नहीं होता है। और क्या बात है, करना नहीं होता तो एक सब खींच के आ रहे हैं, नहीं करना होता है, इतना आसान नहीं होता है। लेकिन एंट्री याद करो, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था ना जर्नल एंट्री। पहले वर्ष में तीन एंट्री, मतलब हर एक वर्ष में तीन एंट्री होती है। पहली एंट्री जो होती है वो होती है रॉयल्टी अकाउंट डेबिट, और अगर शॉर्ट वर्किंग भी है तो short working account debit to landlord. Short working को हटा दो तो एंट्री होती है royalty account debit to landlord. मतलब एंट्री में रॉयल्टी क्या हुआ है, डेबिट हुआ है पहली एंट्री में। क्रेडिट क्या है, LANDLORD क्रेडिट है। तीसरी एंट्री में PL account debit to royalty, बात किसकी हो रही है तो LESSEE के यहां की बात हो रही है। तीसरी एंट्री क्या होती है, PL account debit to royalty, तो रॉयल्टी कहां है, क्रेडिट है, पीएल क्या है, डेबिट है, ओके। और अकाउंटिंग का रूल तो आपको पता ही होगा लेजर पोस्टिंग का, नहीं पता तो मैं बता रहा हूं। जब भी हम कोई अकाउंट बना रहे होते हैं तो उस वर्ष के सारी जर्नल एंट्री में देखते हैं वो नाम आया कि नहीं आया, पहली बात। दूसरी बात हम ये देखते हैं कि अगर नाम आया तो डेबिट आया या क्रेडिट आया, ये दूसरी बात हो गई। तीसरी बात, अगर डेबिट आया तो डेबिट पोस्टिंग करते हैं, अगर क्रेडिट आया तो क्रेडिट पोस्टिंग करते हैं, ये तीसरी बात हो गई। चौथी बात, वो नाम कभी भी नहीं लिखा जाता जो अकाउंट हम लोग बना रहे होते हैं, विपरीत लेखा किया जाता है, मतलब नाम उल्टा वाला लिखा जाता है। अगर डेबिट वाला लिख रहे हैं पोस्टिंग तो क्रेडिट वाला नाम। तो चलो इसी आधार पर अब एंट्री देखो। देखो एंट्री क्या है, प्रत्येक वर्ष दो एंट्री रॉयल्टी की है। पहली entry royalty account debit to landlord, तीसरी entry PL account debit to royalty. तो पहली एंट्री में रॉयल्टी क्या है, डेबिट है, तो पोस्टिंग कहाँ करेंगे, डेबिट साइड करेंगे। ये कब होती है, तो बिगिनिंग ऑफ द ईयर होती है, तो जनवरी फर्स्ट ईयर जो कुछ होगा वो डाल लेंगे। Royalty account debit to landlord, तो रॉयल्टी डेबिट है, पोस्टिंग डेबिट करेंगे, लेकिन लिखेंगे क्या, टू LANDLORD। क्या लिखेंगे, टू LANDLORD लिख लिया। तीसरी एंट्री में क्या होता है, PL account debit to royalty, royalty क्या हुई, क्रेडिट हुई, और ये एंट्री हम लोग दिसंबर इकतीस में करेंगे, या अगर फाइनेंशियल ईयर हो तो मार्च इकतीस में करेंगे। पीएल डेबिट है, रॉयल्टी क्रेडिट है, तो क्रेडिट पोस्टिंग करेंगे, लिखेंगे क्या, बाई पीएल अकाउंट लिख लिया। अमाउंट के लिए बताइए सर, कुछ नहीं करना है आपको, रॉयल्टी रॉयल्टी वाला अमाउंट देखना है। ये देखो तीसरे नंबर पर आपको रॉयल्टी मिल रहा है यहां पर, और ये देखो दसवें नंबर पर आपको रॉयल्टी मिल रहा है, कहां पर, दसवें नंबर पर। तो रॉयल्टी अकाउंट बनाते समय तीसरा और दसवां कॉलम देखना है बस। कौन सा कॉलम देखना, तीसरा दसवां, तीसरा दसवां, तीसरा दसवां। यहां पर रॉयल्टी कितनी, आठ हजार। देखो सेम अमाउंट वहां तो है, पोस्टिंग हो गई। ये पहले वर्ष का अकाउंट हमारा बन गया, बहुत आसान। अब बस यही करते आओ तीन वर्ष, फिर से जनवरी, ये सेकेंड ईयर में आ गए, टू LANDLORD कितना आपकी दस हजार, सेकेंड ईयर दिसंबर इकतीस, बाई पीएल अकाउंट कितना दस हजार। कौन से कॉलम देखने हैं, वही वाले जो बताए आपको, तीसरा और दसवां। तीसरे वर्ष जनवरी फर्स्ट टू LANDLORD ग्यारह हजार और थर्ड ईयर दिसंबर इकतीस बाई पीएल अकाउंट ग्यारह हजार बन गया अकाउंट। तीनों वर्ष का देखो कंप्लीट हो गया। बात समझ में आ गई? रॉयल्टी अकाउंट कितना आसान होता है, एकदम आपको समझ में आ गया। समझ में आया ना क्या लिखना है, to landlord by PL, to landlord by PL, to landlord by PL, to landlord by PL. अगर यही अकाउंट रॉयल्टी अकाउंट LANDLORD बना रहा हो अपने यहां, अगर यही अकाउंट LANDLORD बना रहा हो अपने यहां रॉयल्टी अकाउंट, तो वो क्या लिखेगा, by lessee to PL, by lessee to PL, by lessee to PL. Simple ना, वो लिख रहा है टू LANDLORD बाई पीएल, वो लिखेगा by lessee to PL, by lessee to PL, by lessee to PL, क्योंकि उसकी एंट्री उल्टा होती है। वो एंट्री करता है रॉयल्टी, इसके यहाँ royalty account debit royalty account debit to landlord, वो लिखता है lessee debit to royalty to royalty reserve. तो रॉयल्टी क्रेडिट है तो बाई लेसी, और तीसरी एंट्री में वो लिखता है royalty account debit to PL, तो टू पीएल।
क्लियर? तो ये लेसी के यहाँ बताया, लैंडलॉर्ड के यहाँ समझाया। अब चलते हैं, देखते हैं कैसे बनाया जाएगा LEDGER ACCOUNTS.
अब हम लोग बात कर रहे हैं LANDLORD ACCOUNT की, लैंडलॉर्ड्स।
ओके, क्योंकि ये कोई व्यक्ति होगा और व्यक्ति के साथ अकाउंट वर्ड यूज नहीं किया जाता, या तो एपोस्ट्रोफी एस यूज कर लीजिए, ठीक है। तो देखो लैंडलॉर्ड की बात करें तो दो एंट्री में लैंडलॉर्ड आता है, कहाँ? पहली और दूसरी एंट्री में लैंडलॉर्ड आता है। और जब LANDLORD ACCOUNT अगर आप टेबल से डायरेक्ट बना रहे हैं तो आपको कौन कौन से कॉलम ध्यान, ध्यान में रखना चाहिए? तीसरा, और इधर आ जाओ, ये आपका हो गया चौथा, पांचवा कॉलम, ठीक है ना। और फिर यहां आ जाओ, ये छठा वाला कॉलम, इस पे ध्यान रखना चाहिए। और फिर ये नौ नंबर वाला कॉलम, इसको ध्यान में रखना चाहिए। यहीं से रिलेटेड सब कुछ होता है। देखो दो एंट्री होती हैं, पहली entry royalty account debit, short working account debit to landlord. Short working है तो, नहीं तो कोई बात नहीं। दूसरी entry landlord debit to bank account to short working, वो भी शॉर्ट वर्किंग रिक्यूब्ड हो रही है तो है, नहीं हो रही तो कोई बात नहीं। ओके, बात क्लियर है? हाँ, तो दो एंट्री में आता है लैंडलॉर्ड। पहली एंट्री में लैंडलॉर्ड क्रेडिट होता है और दूसरी एंट्री में लैंडलॉर्ड डेबिट होता है। तो पहली एंट्री की पोस्टिंग के लिए हमको क्रेडिट साइड में आना है और दूसरी एंट्री की पोस्टिंग के लिए हमको डेबिट साइड आना है। तो देखो यहां पर फर्स्ट ईयर जनवरी फर्स्ट एंट्री क्या है? Royalty account debit, short working account debit to landlord. क्यों? क्योंकि लैंडलॉर्ड को दस हजार देने के लिए आठ हजार रॉयल्टी और दो हजार शॉर्ट वर्किंग। यहां पर भी देखो है ना अमाउंट, ये देखो यहां पर है ना अमाउंट। तो क्या लिखेंगे क्रेडिट साइड, LANDLORD ACCOUNT बना रहे ना, क्या लिखेंगे? बाई रॉयल्टी अकाउंट और बाई शॉर्ट वर्किंग अकाउंट। आठ हजार रुपए रॉयल्टी है और दो हजार रुपए शॉर्ट वर्किंग है। दूसरी एंट्री में landlord debit to bank account सीधा दस हजार। तो यहां पर हम लोग आए फर्स्ट ईयर और दिसंबर इकतीस टू बैंक अकाउंट कितना? दस हजार। अकाउंट हमारा बंद हो गया बराबर। आप मुझे ये बताइए कमेंट बॉक्स में, अगर थोड़ा सा भी सिंसियर स्टूडेंट हो तो, अकाउंट प्रत्येक वर्ष बारह महीने पर ही क्यों बंद किया जाता है? कभी छह महीने पर या कभी पंद्रह महीने पर क्यों नहीं? बताइए कमेंट बॉक्स में। सेकेंड ईयर जनवरी फर्स्ट, यहां देखो आपकी शॉर्ट वर्किंग नहीं है, क्या है? केवल रॉयल्टी है और सेम अमाउंट लैंडलॉर्ड है, तो शॉर्ट वर्किंग नहीं आएगा। जब नहीं होगा तो नहीं आएगा। बाई रॉयल्टी अकाउंट सीधा क्या आएगा? बाई रॉयल्टी अकाउंट कितना? दस हजार। और डेबिट साइड में दिसंबर इकतीस टू बैंक अकाउंट कितना? दस हजार।
हो गया। फिर देखो ये अकाउंट बराबर बंद हो गया। क्लियर? अकाउंट का बराबर बंद होना जरूरी है, बराबर नहीं आएगा तो बैलेंस क्रेडिट डाउन या ब्रॉट डाउन करके कर लेंगे, लेकिन बैलेंस बराबर होना चाहिए। समझ में आ रहा है? तीसरी इंटरव्यू में चलो, थर्ड ईयर जनवरी फर्स्ट बाई रॉयल्टी। इस बार रॉयल्टी अकाउंट कितना है? ग्यारह हजार है। लैंडलॉर्ड को कितना दे रहे हैं? दस हजार। एक हजार क्या कर रहे हैं? शॉर्ट वर्किंग रिक्रूटमेंट कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? शॉर्ट वर्किंग रिक्रूटमेंट कर रहे हैं। एंट्री क्या होगी? Landlord debit to bank account to short working account. क्या एंट्री होगी? पिछले वीडियो में बता चुका हूं। Landlord debit to bank account to short working. तो अब की लैंडलॉर्ड डेबिट है तो डेबिट पोस्टिंग करनी है। थर्ड ईयर दिसंबर इकतीस टू बैंक अकाउंट। बैंक के लिए ऑलवेज आपको ये वाला कॉलम देखना होता है, देखो कितना, दस हजार, और टू शॉर्ट वर्किंग कितना, एक हजार। देखो ग्यारह ग्यारह हजार से बराबर बंद हो गया। समझ में आ गया? इस तरीके से बना लिया जाएगा लैंडलॉर्ड अकाउंट। बहुत इजी होता है, प्रत्येक वर्ष बराबर बंद होता चलता है। लैंडलॉर्ड अकाउंट और रॉयल्टी अकाउंट प्रत्येक वर्ष बराबर बंद होता चलता है। अगर आप कंफ्यूज होंगे कहीं पर थोड़ा सा भी हो सकते थे तो शॉर्ट वर्किंग में, अब नहीं होगे, आज के बाद नहीं होगे, आज से पहले हो सकते थे, आज के बाद नहीं होगे, ऐसा मेरा मानना है। अगर आपको लग जाए ना मेरे भाई कि वाकई आज के बाद अब कंफ्यूजन नहीं आएगा, तो कमेंट बॉक्स में आकर के अपनी प्रतिक्रियाएं हम तक जरूर पहुंचाया करो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करो और अपने उन दोस्तों तक साझा करो जो इस समय BCom 1st सेमेस्टर की तैयारी में लगे हुए हैं। अब चलते हैं और देखते हैं कैसे तैयार किया जाएगा शॉर्ट वर्किंग।
बात करते हैं शॉर्ट वर्किंग अकाउंट की, कैसे बनाया जाएगा short working
account. Short working तीन जगह आया, तीन जगह ही, तो मतलब तीनों एंट्री में शॉर्ट वर्किंग फैल सकता है। पहली एंट्री में शॉर्ट वर्किंग डेबिट होता है, royalty account debit, short working account debit to landlord. दूसरी और तीसरी में अगर होगा तो क्रेडिट होगा, landlord debit to bank to short working, PL account debit to royalty to short working. तो अगर शॉर्ट वर्किंग आपको यहां मिले इस कॉलम में तीसरे में, तो इसकी पोस्टिंग डेबिट साइड होती है। कहां होती है? डेबिट साइड होती है। और अगर आपको मिलती है कहां पर शॉर्ट, ये वाला कॉलम है भाई, अगर आपको शॉर्ट वर्किंग यहां मिले तो डेबिट होती है, यहां पर मिलेगी या फिर यहां पर मिलेगी तो क्रेडिट होगी। ठीक है ना, बात क्लियर है? चलो पोस्टिंग करके देखते हैं। फर्स्ट ईयर, फर्स्ट ईयर जनवरी फर्स्ट, पहली एंट्री देखो शॉर्ट वर्किंग यहां मिली। एंट्री क्या होगी? Royalty account debit, short working account debit to landlord. Short working debit हुआ तो पोस्टिंग कहां करोगे? डेबिट साइड करोगे। क्या लिखोगे? टू लैंडलॉर्ड लिखेंगे, क्योंकि वो नाम कभी लिखा नहीं जाता जो अकाउंट हम बना रहे होते हैं। तो जनवरी फर्स्ट को लिखेंगे टू लैंडलॉर्ड, कितना? 2000 शॉर्ट वर्किंग है ना, 2000 लिख लिया। अब देखो यहां पर कहीं पर या ना तो यहां पर है ना यहां पर है, तो यहां दिसंबर 31 में आएंगे और लिखेंगे बाई बैलेंस कैरिड डाउन कितना, 2000, और अकाउंट हमारा बंद हो जाएगा 2000 से। अकाउंट 12 महीने पर बंद करना अनिवार्य है और बराबर बंद करना अनिवार्य है। डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट के कारण ये बराबर बंद होना अनिवार्य है। 12 महीने पर ही क्यों बंद होना अनिवार्य है, ये आप बताओ कौन सा कॉन्सेप्ट है। ईयर आ गया दूसरा, यहां बैलेंस कैरी डाउन था तो यहां जनवरी फर्स्ट को ब्राट डाउन कर लेंगे, लिखेंगे टू बैलेंस बीडी कितना, 2000। अब देखो क्या यहां पर अमाउंट है, नहीं है। क्या यहां पर है, नहीं है। क्या यहां पर है, नहीं, कहीं पर नहीं है। तो सेम अमाउंट सेकंड ईयर में दिसंबर 31 को हमने फिर कैरी डाउन कर लिया, by balance, by balance CD कितना, 2000। ठीक है, फिर यहां आ गए तीसरे वर्ष में जनवरी फर्स्ट टू बैलेंस सीडी कितना, 2000। यहां पर है अमाउंट, यहां कुछ नहीं है, यहां 2000 है। यहां पर कितना है सरप्लस, 1000 है, और एक ही हजार आपने यहां पर क्या किया है, 1000 क्या किया यहां पर आपने, देखो यहां पर, यहां पर क्या किया आपने, 1000 रुपए आपने अनरिक्यूब्ड किया। तो जब यहां पर आया एस डब्ल्यू आर में, तब एंट्री हुई landlord debit to bank account to short working. क्या हुई, landlord debit to bank account to short working account, landlord debit to bank to short working. Short working कहां है, क्रेडिट है, तो पोस्टिंग कहां करोगे, क्रेडिट साइड में करेंगे। क्या लिखेंगे, बाई लैंडलॉर्ड लिखेंगे, कितना, 1000। फिर अनरिक्यूब्ड में जब गया तो हमने क्या लिखा, PL account debit to royalty to short working. तो शॉर्ट वर्किंग फिर क्रेडिट है, किधर पोस्टिंग करोगे, क्रेडिट में पोस्टिंग करोगे। क्या लिखोगे, बाई पीएल अकाउंट लिखोगे, बाई पीएल अकाउंट। ये शॉर्ट वर्किंग अकाउंट मुख्य रूप से, सॉरी 2000 आएगा, लास्ट ईयर में जाकर के बंद होगा। कब बंद होगा, बराबर लास्ट ईयर में जाकर बंद हो जाएगा, बराबर कोई बैलेंस नहीं बचेगा। लेकिन कब, जब आपके पास में रिक्यूपमेंट का अधिकार समाप्त हो रहा होगा तब, जब लीज की अवधि समाप्त हो रही होगी तब, ओके, जब आप रिक्यूब्ड नहीं कर पा रहे हो, जब रिक्यूब्ड पूरा कर पा रहे होंगे तब। अगर इनमें से कोई कंडीशन नहीं है, अगर इनमें से कोई कंडीशन नहीं है तो आपके पास बैलेंस बच भी सकता है। तो बैलेंस बच जाए तो परेशान मत होना। जैसे मान लो हमारे पास अभी 2 वर्ष का रिक्यूपमेंट करने का अधिकार है, लेकिन टेबल हमारी जो तीन वर्ष की है और लीज पाँच वर्ष का है, तीन वर्ष में मेरे पास सरप्लस है नहीं कि मैं रिक्रूटमेंट कर पाऊँ, तो ऐसी कंडीशन में छोड़ देंगे उसको, बैलेंस पड़ा रहेगा। सामान्य दशाओं में ज़्यादातर कंडीशन में ये बराबर आकर के लास्ट ईयर में बंद हो जाएगा। ओके, अगर यही लैंडलॉर्ड अपने यहाँ बना रहा हो तो वो क्या करेगा, लैंडलॉर्ड अगर यही अमाउंट वो अपने यहाँ रॉयल्टी रिजर्व बना रहा हो तो क्या करेगा, वो इधर लिखेगा बाई लैंडलॉर्ड, इधर बैलेंस, बाई लैंडलॉर्ड, इधर बैलेंस। ओके, फिर ये जो लैंडलॉर्ड पीएल इधर लिखा है वो इधर लिखेगा to lessee to PL, landlord उसके यहाँ नहीं आएगा, लेसी आएगा, वो लिखेगा by lessee to balance CD, by balance BD to balance CD, by balance BD यहाँ पर टू लेसी टू पीएल, ऐसे लिख करके वो अकाउंट को बंद कर देगा। उम्मीद है आपको ये अकाउंट बहुत ही आसानी के साथ समझ में आ गए होंगे, अगर आपने सही तरीके से लग करके हमारे साथ में इस वीडियो को पूरा सुन लिया है और सही तरीके से समझते हुए देख लिया है तो। अगर मेरा मानना सही है और वाकई आपको समझ में आई हैं चीज़ें तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि चीज़ें आपको किस तरीके से समझ में आ रही हैं। उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक भी करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बहुत ही आसानी के साथ में जल्दी से फटाफट मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में और वहाँ देखेंगे मिनिमम रेंट अकाउंट अगर बनाने को कह दिया जाए तो किस तरीके से बनाया जाता है। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।